mukesh sahani ने nitish kumar पर कसा तंज।
अगर माननीय मुख्यमंत्री जी में थोड़ा सा भी अगर आत्मा जिंदा है तो अकेले लड़के देखे, तब पता चलेगा कि मुख्यमंत्री जी कितना अच्छा काम किए बिहार राज्य के लिए।
बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर सरकार को घेरा।
देखिए ना बगल में वो Yogi जी को किस तरीके से सरकार चला रहे हैं, आपके सहयोगी दल के ही लोग हैं, किस तरीके से सरकार चला रहे हैं, उनको सीखिए, देखिए।
Yogi सरकार से सीख ले nitish kumar. विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख और बिहार के पूर्व मंत्री mukesh sahani आज मुजफ्फरपुर पहुंचे और नीतीश सरकार पर जमकर निशाना साधा। सहनी ने बिहार में बढ़ते अपराध और जहरीली शराब से हो रही मौत पर जोर देकर कहा कि यह वही nitish kumar है जो रेल दुर्घटना पर इस्तीफा दे देते थे, लेकिन आज वे आपराधिक घटनाओं के बढ़ने के बावजूद इस पर ध्यान नहीं देकर चुनाव में 225 सीट जीतने की राजनीति बना रहे हैं। उन्होंने nitish kumar पर तंज कसते हुए अपनी अंतरात्मा जगाने को कहा। उन्होंने कहा कि अगर वे इतना अच्छा काम कर रहे हैं तो अकेले लड़कर देख ले, पता चल जाएगा। इतना ही नहीं, पूर्व मंत्री mukesh sahani ने पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश की Yogi सरकार का हवाला देते हुए कहा कि अपराध कम करने के लिए उनकी पॉलिसी को नीतीश सरकार को अपनाना चाहिए। अपराधी अपराधी होता है, उसकी जगह जेल में होनी चाहिए। आगे सुनिए।
अरे आप देखिए ना बगल में वो Yogi जी को किस तरीके से सरकार चला रहे हैं, आपके सहयोगी दल के ही लोग हैं, किस तरीके से सरकार चला रहे हैं, उनको सीखिए, देखिए। कुछ मामले में कुछ लोग गलत है तो कुछ मामले में सही है। राज जो है ऐसे लूज-बुझ नहीं चलता, राज जो है रुआब से चलता है। अगर जनता 12 करोड़ 14 करोड़ लोग अगर आपको मुख्यमंत्री माना है तो आपका जवाबदेही है कि लोगों को डिलीवरी देना, राज्य के लिए अच्छा काम करना, ना ही कि आप थाना अध्यक्ष पर छोड़ दीजिए, एसपी पर छोड़ दीजिए, यहाँ पे अपने पदाधिकारी पर छोड़ दीजिए कि आप राज चलाओ, तो फिर आप छोड़ दीजिए ना, क्यों बैठे कुर्सी पर।
महागठबंधन को Yogi राज पसंद है।
निश्चित तौर पर कुछ काम में ऐसे ऐसे मामले में तो उनका मॉडल तो हम मानते हैं सही है। कुछ मामले में गरीब पिछड़ा दलित के साथ अन्याय होता, उस मामले में हम मानते हैं Yogi जी सही नहीं है, लेकिन कुछ मामले में तो वो ठोस निर्णय लेते हैं, उस मामले में हम मानते हैं कि सही है। और ये अपराधी के लिए, अपराधी को कोई भी एंगल से उसके ऊपर कोई मुरव्वत नहीं होना चाहिए, चाहे किसकी भी सरकार क्यों ना हो। अपराधी अपराधी है और उसको उसका एक ही जगह है, वो है जेल, उसके अलावा कोई सज़ा नहीं है। ठीक है, राज्य में इस तरीके से इतना घटना हो रहा है, ना सरकार को फ़र्क पड़ता ना प्रशासन को फ़र्क पड़ता, तो हम लोग क्या कहें। हम लोग बोल बोल के मतलब क्या समझ में नहीं आ रहा कि हम लोग क्या बोले। सरकार इस तरीके से कान में रुई डाल के आराम से सो रही है और 75 साल के बाद एक बुजुर्ग को सपना आ रहा है फिर से हम मुख्यमंत्री बने, 225 सीट जीतने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन उसके राज्य में जिस तरीके से अपराध, इस तरीके से मनोबल बढ़ गया, इस तरीके से घटना हो रहा है, आए दिन लोगों को गोली मारा जा रहा है, जहरीला शराब से लोग मर रहे हैं और सरकार को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। प्रशासन यहाँ पे जो एसएसपी है वो दारू बेचवा रहे हैं, थाना पुलिस से पैसा हफ्ता वसूली कर रहे हैं, अपराधी को बचाने का काम कर रहे हैं। आज बताइए, 6 दिन हो गया कलाम जी के इस तरीके से गोली मारा गया और अभी तक एक भी अपराधी गिरफ्तार नहीं हुआ है। अब मुजफ्फरपुर का पूरे बिहार में सबसे ज़्यादा अगर क्राइम कहीं पे हो रहा तो पटना के बाद सेकंड नंबर पे मुजफ्फरपुर ही है कि यहाँ आए दिन लोगों को हत्या हो रहा है, यहाँ पे लोगों के ऊपर गोली चलाया जा रहा, तरह तरह के घटना हो रहा है, लेकिन यहाँ पे सरकार का कोई फिक्र नहीं है, किसी को कोई लेना देना है। मैं माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी से आग्रह करता हूँ कि आप अपने आत्मा को जगाइए। वही nitish kumar जी हैं जो रेलवे दुर्घटना हुआ था इस्तीफा दे दिए थे। आज राज्य में इस तरीके से इतना बड़ा बड़ा घटना हो रहा है और कोई फिक्र नहीं है। अभी उनको सिर्फ 225 सीट कैसे 2025 में जीतना है, नीतीश जी के नेतृत्व में कैसे बिहार में मुख्यमंत्री बने, वो खुद बने, उसके लिए प्लानिंग हो रहे है।